हेलो स्टूडेंट्स, ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है हमारी स्क्रीन में and it is one of the most important question, the rain and umbrella problem. बहुत बार क्वेश्चन आया पेपर में, इस बार भी आपके यहाँ आ सकता है। और वेक्टर्स पे बेस्ड है, रिलेटिव वेलोसिटी बेस्ड है, बहुत ईजी है। जिससे डायग्राम बनाते बन गया उससे क्वेश्चन मिनटों में, इनफैक्ट कोई भी क्वेश्चन उससे बन जाए। तो अब देखो आप डायग्राम समझो। सबसे पहले आप क्या करना है, अगर ये अम्ब्रेला प्रॉब्लम आता है तो सबसे पहले आप टू डायमेंशन क्रिएट कर लेना, ठीक है। ये आप ऐसा एक लाइन ले लो यहाँ पर, ये इसको आप एक एक्सिस मान लो और एक लाइन आप ऐसे ले, एक वाई एक्सिस हो गया, थ्री एक्सिस। ये आपको पहला काम करना है। This is the X axis, this the Y axis. इसको आपने ओरिजिन मान लिया। अब आप सवाल पढ़ो। A man standing on a road has to hold his umbrella at 30 degree with the vertical. अब जो बंदा है उसने अपना अम्ब्रेला पकड़ा, कैसे पकड़ा? 30 डिग्री विद द वर्टिकल। ये उसने अपना अम्ब्रेला पकड़ा, ये ऐसा, ये वर्टिकल है, ये 30 डिग्री विद द वर्टिकल उसने अपना अम्ब्रेला पकड़ा है। ये एंगल कितना है? 30 डिग्री, थीटा इज 30 डिग्री। और क्यों पकड़ा है? To keep the rain away. कहने का मतलब ये हुआ बेटा, अगर वो इस एंगल पे अम्ब्रेला पकड़ा है और इस एंगल पे बारिश उससे दूर रहती है, इसका मतलब ये जो वेक्टर है, ये जो मैंने ड्रॉ किया है इस तरफ रेन तो नीचे गिरती है, ये क्या दे दिया? ये वेलोसिटी ऑफ रेन दे दिया। अब मैंने क्या बोला, ये वेक्टर आपके पॉइंट की तरफ आ रहा है, हमेशा मुझे वेक्टर को कहाँ ले जाना है? पॉइंट से दूर ले जाना है। तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको एक्सटेंड कर दूंगा, आई एक्सटेंड इट, ये एक्सटेंड कर दिया इसको, ओके, ये मैंने एक्सटेंड कर दिया। अब ये 30 है तो ये कितना हो जाएगा? 30 वर्टिकली अपोज। ये आपका हो गया we are velocity of rain. फिर कह रहा है he throws the umbrella and starts running at 10 kilometre per hour. अब मैन तो हॉरिजॉन्टली दौड़ेगा, उसने अपना अम्ब्रेला फेंका और जस्ट सपोज वो इस तरफ 10 किलोमीटर पर आवर से भागने लगा, ये ठीक, ये हो गई वेलोसिटी ऑफ मैन, और ये कितना दे दिया? 10 किलोमीटर पर आवर। और जब वो ऐसा करता है, जब वो ऐसा करता है, he finds the rain drops are hitting his head vertically. अब जो रेन ड्रॉप है वो उसके सर को वर्टिकली लग रही है, मतलब ऐसे नीचे की तरफ ये लग रही है, ये ऐसा, ये रेन ड्रॉप गिर रही है उसके सर पर वर्टिकली डाउनवर्ड। अब सुन लो, ये जो रेन ड्रॉप की रफ्तार है उसमें क्या हो रहा है, इसमें बंदा भी भाग रहा है, मूव कर रहा है, रेन ड्रॉप भी भाग रही है, दोनों मोशन में है। जब दोनों ऑब्जेक्ट मोशन में तो कौन सा मोशन होता है, रिलेटिव। तो ये हो गई velocity of rain relative to man. और इसकी वैल्यू कितनी दी है बेटा, इसकी वैल्यू नहीं दी है, नहीं दी है, कोई बात नहीं, नहीं दी है। कह रहा है the actual speed of the rain drop is, आपको इस रेन ड्रॉप की एक्चुअल स्पीड निकालनी है। अब कुछ मत करो, आप इस ट्राइंगल को नाम दे दो O A B, sorry O A B आपने ट्राइंगल को नाम दे दिया। अब यहाँ पे आपको, अ, वेलोसिटी ऑफ रेन निकालनी है। आप ध्यान से देखो, ये जो ट्राइंगल है ये एंगल 30 डिग्री है, जो थीटा होता है उसके जस्ट अपोजिट वाला परपेंडिकुलर होता है और ये आपका बेस हो गया। तो ए बी आपका परपेंडिकुलर है, ओ बी आपका बेस है। आपको ओ ए हाइपोटेनस निकालना है और आपको गिवन क्या है, आपको परपेंडिकुलर गिवन है। तो आप क्या पुट कर दो इस ट्राइंगल में, साइन थीटा, थीटा 30 डिग्री है, साइन 30 कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर हो गया velocity of man upon hypotenuse velocity of rain. Velocity of rain आपको निकालना है। अच्छा, साइन 30 कितना होता है, ये होता है one by two. Velocity of man कितना है, 10 kilometre per hour upon velocity of rain. Velocity of rain को इधर ट्रांसफर कर दो, टेन टू से कितना हो जाएगा, 20 किलोमीटर पर आवर। आ गया आंसर। अच्छा, और मान लो ये पूछ लेता, अभी तो पूछा नहीं है, सपोज पूछ लेता कि what is relative velocity of rain with respect to man, तो उसके लिए आप कौन सा फॉर्मूला पुट कर देते, पाइथागोरस थ्योरम, या फिर आप वैसे इससे भी निकाल सकते हो, आ, क्या बोलते हैं, अपना साइन थीटा एंड ऑल का यूज़ करके। उसमें आप पुट कर देते कॉस थीटा। तो अगर मुझे बोलता कि what is relative velocity of rain with respect to man, तो मैं पुट कर देता कॉस 30। एक मिनट मैं देख लूँ स्क्रीन में आ रहा है कि नहीं, नहीं तो मैं बाहर, हाँ आ रहा है। कॉस 30 कितना होता है, कॉस 30 हो जाता बेस, बेस किसके बराबर है, velocity of rain with respect to man divided by hypotenuse. Hypotenuse क्या है, velocity of rain. Velocity of rain कितनी आ गई, 20। कॉस 30 कितना होता है, root three by two, two से टेन कट जाता तो ये आपका आंसर आता टेन बाई रूट थ्री या ten root three upon three, ऐसा कुछ आंसर आता। तो अगर आपने डायग्राम बना लिया ना मेरे राजा बेटा, तो आपसे कुछ भी बन जाएगा। तुम भी ऊंचे उठ सकते हो, छू सकते हो नभ के तारे। I hope this question is clear to you. Thank you for watching. Bye bye. Take care. Bye. Good night.